हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10study पर। आज हम लोग science के कुछ एमसीक्यूज प्रश्न करने वाले हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम एग्जामिनेशन में या फिर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की भी तैयारी करते हैं जिसमें science से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो ये सेशन आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, देखिए आज थ्योरी का क्लास होना था लेकिन मैं इंस्टीट्यूट पर नहीं जा पाया, जिसके वजह से थ्योरी का क्लास नहीं हो पाएगा, इसीलिए मैं आज एमसीक्यूज़ लेकर के आया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि आप फर्स्ट टाइम चैनल पर हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ओके, चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देखिएगा, लिखा हुआ है ग्वाइटर रोग किस खनिज तत्व से संबंधित है। देखिए ग्वाइटर यानी कि घेघा रोग। घेघा रोग जो होता है वो बेसिकली आयोडीन की कमी से होने वाला एक रोग है। देखिए हमारा जो आ, गला है, गला में थायराइड ग्रंथि पाया जाता है और थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन हार्मोन स्रावित होता है। ठीक है, थायरॉक्सिन के स्राव होने के लिए आयोडीन का होना अनिवार्य है। यदि आयोडीन नहीं मिलेगा तो थायरॉक्सिन का सेक्रेशन नहीं होगा, जिसके वजह से क्या होता है, हमारा जो थायराइड ग्रंथि है उसका आकार बढ़ने लगता है, जो एक रोग का रूप ले लेता है, जिसे हम लोग ग्वाइटर रो, रोग या फिर क्या बोलते हैं <clears throat> गलगंड रोग बोलते हैं या घेघा रोग के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number C correct answer हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है। ठीक है, तो अमीबा जो है एक कोशिकीय प्राणी संपोषी जीव है और इसमें भोजन का अंतर्ग्रहण कहे या बहिष्करण कहे या फिर इसका प्रचलन अंग कहे, सब एक ही होता है और वह क्या है, कूटपाद है। ठीक है, तो ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा मनुष्य श्वसन श्वास ग्रहण करता है तथा छोड़ता है वह है। तो देखिए सांस लेना तथा छोड़ना, इसे हम क्या कहते हैं, श्वासोच्छ्वास कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसी किस र, आ, किस अभिक्रिया द्वारा पौधे में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत बार आपके कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में भी पूछे गए हैं और बोर्ड के एग्जामिनेशन में भी पूछे गए हैं, तो इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, याद रखिएगा। क्या कहा गया है कि किस अभिक्रिया द्वारा पौधे ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है। तो देखिए जब बाहरी वातावरण से कोशिका में पहुंचने की बात होगी, ठीक है, तो वो होता है आपका विसरण के द्वारा। ठीक है, और किस अंग से, तो रंध्र, पत्तियों में बहुत सारे छोटे छोटे रंध्र पाए जाते हैं और उन्हीं से क्या होता है, विसरण क्रिया के द्वारा जितने भी वायुमंडलीय गैसें होती हैं वह क्या होता है, पौधे के अंदर आता है या फिर पौधे में जितने भी एक्सक्रीटरी गैसेस बनते हैं वो इसी के माध्यम से शरीर से बाहर निकलता है। तो क्रिया कौन सा है, विसरण क्रिया है, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। <clears throat> ठीक है, और एक और क्वेश्चन पूछता है कि जल और घुलित खनिज लवण जो होते हैं वह जड़ के माध्यम से जो पौधा लेता है मिट्टी से, वह किस क्रिया द्वारा, तो उसका क्या हो जाएगा, परासरण हो जाएगा। ठीक है, चलिए फिफ्थ नंबर देखते हैं, किस अभिक्रिया में, किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं। तो देखिए केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। देखिए कोई भी केमिकल रिएक्शन होता है तो जो अभिक्रिया में जो भाग लेता है पदार्थ, ठीक है, उसे हम बोलते हैं क्या, अभिकारक। ओके, और अभिक्रिया के बाद जो नया पदार्थ बनता है उसे क्या कहते हैं हम लोग, प्रतिफल बोलते हैं, ठीक है, प्रोडक्ट बोलते हैं। देखिए भाग लेने वाले को अभिकारक यानी कि रिएक्टेंट बोलेंगे, और नए बनने वाले पदार्थ को क्या बोलेंगे, प्रोडक्ट या फिर क्या बोलेंगे, प्रतिफल बोलेंगे। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। लिटमस रंजक बैंगनी रंग का होता है जो निकाला जाता है। देखिए लिटमस जो है किसी भी पदार्थ की अम्लीयता या फिर क्षारीयता का पता लगाया जाता है लिटमस पत्र के माध्यम से। ठीक है, तो ये जो है यह किससे निकाला जाता है, तो देखिए पादप वर्ग का एक वर्ग है जिसका नाम क्या है, थैलोफाइटा। थैलोफाइटा में जो है लाइकेन होता है जो सहजीवी होता है किसका, शैवाल और कवक का। ठीक है, इन दोनों का सहजीवी से बनता है लाइकेन, और लाइकेन से निकाला जाता है लिटमस पत्र जो किसी भी पदार्थ की अम्लीयता या फिर क्षारीयता का ज्ञान दिलाता है। ठीक है कि नहीं, तो लाइकेन से प्राप्त होता है आपका लिटमस पत्र जो कि प्राकृतिक सूचक है और किसी भी पदार्थ की अम्लीयता या फिर क्षारीयता का पता लगाया जाता है। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन याद रखिएगा, लिटमस पत्र पर यदि हम एसिड को डालते हैं तो उसका कलर कैसा बदल जाता है, तो उसका कलर रेड हो जाएगा। यदि अम्ल डालेंगे तो रेड होगा, और यदि क्षार डालेंगे तो कैसा हो जाएगा, नीला कलर का हो जाएगा, ब्लू कलर का हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसमें एक और क्वेश्चन छुपा हुआ, लिटमस रंजक बैंगनी रंग का होता है। कभी कभार ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि लिटमस पत्र जो होता है वह किस रंग का होता है, तो याद रखिएगा बैंगनी रंग का होता है, और किससे निकाला जाता है, तो थैलोफाइटा वर्ग का जो लाइकेन है उससे निकाला जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, शुष्क बुझा हुआ चूना पर क्लोरीन गैस की क्रिया से कौन सा पदार्थ बनता है। तो देखिए शुष्क बुझा हुआ चूना यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड सी ए ओ, और उस पर यदि क्लोरीन का रिएक्शन करवाएंगे तो सी ए ओ और सी एल यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड और क्लोरीन के रिएक्शन के बाद बनता क्या है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसको हम लोग विरंजक चूर्ण के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं, निम्न में कौन प्रबलीय अम्ल है। तो देखिए अम्लीयता या क्षारीयता की बात करें तो पीएच पैमाना पर से इसका पता लगाया जाता है। जिस भी पदार्थ का पीएच वैल्यू अगर सात से कम होता है तो उसे अम्लीय माना जाता है, और सात से जितना कम होता जाएगा वह उतना ज़्यादा प्रबल अम्ल होता जाएगा, और सात से जितना अधिक जाता जाएगा वह उतना प्रबल क्षार होता जाएगा। तो कह रहा है निम्न में कौन प्रबल अम्ल है, तो देखिए सात से सबसे कम कौन सा है, जीरो। जीरो जो है वो बहुत कम है, तो ये प्रबल अम्ल हो जाएगा। ठीक है, और चौदह जो है ये, ये हो जाएगा प्रबल क्षार। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का option number C, P H zero. Next question देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है जल में घुलनशील भस्म क्या कहलाते हैं। तो जो जल में घुलनशील भस्म होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, क्षार कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्लीय पदार्थ का पीएच मान कितना होता है? तो अभी मैंने जस्ट कहा था सात से कम अम्लीय हो जाएगा, सात हो जाएगा उदासीन का, और जो सात से अधिक होता है किसका? क्षार का होता है। अगला प्रश्न है वही, क्षारीय पदार्थ का पीएच मान कितना होता है? तो क्षारीय पदार्थ का पीएच मान सात से अधिक हो जाएगा। ठीक है, यानी कि सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला है, उदासीन पदार्थ का पीएच मान कितना होता है? तो उदासीन का सेवन होता है। न्यूट्रल जो भी पदार्थ होंगे जिसका पीएच वैल्यू सेवन है तो वो क्या हो जाएगा? न्यूट्रल हो जाएगा, उदासीन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण के लिए कितने कच्चे सामग्री की आवश्यकता होती है? तो देखिए पौधे जो अपना भोजन तैयार करते हैं उस मूलभूत प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण। और प्रकाश संश्लेषण के लिए चार कच्चे सामग्री की आवश्यकता होती है। ठीक है, कौन कौन से हैं? तो जल और क्या, कार्बन डाइऑक्साइड, सूर्य का प्रकाश और हरित लवक। ठीक है, इन्हीं चारों की उपस्थिति में क्या होता है, पौधा प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया करता है। अगर इनमें से कोई भी चीज़ अगर पौधे को ना मिले तो पौधा प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया नहीं कर पाएगा। ठीक है, चलिए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित में कौन जैव प्रक्रम का हिस्सा नहीं है? तो देखिए जैव प्रक्रम का मतलब होता है कि जो भी हम लोग काम करते हैं अपने जीवन की सुरक्षा के लिए, अपने अन्य शरीर के जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं उनको सुरक्षित रखने के लिए, उन सभी काम को जैव प्रक्रम बोलते हैं। तो श्वसन क्या है? जैव प्रक्रम का हिस्सा है, क्योंकि श्वसन के वजह से क्या होता है, हमारे शरीर में एनर्जी रिलीज़ होती है। उत्सर्जन की बात करें तो उत्सर्जन भी जैव प्रक्रम का हिस्सा है, क्योंकि हमारे शरीर में जितने भी वेस्ट पार्टिकल बनते हैं उनको शरीर से बाहर निकालना उत्सर्जन कहलाता है। अगर ये बाहर ना निकले तो हमारे शरीर में जो उपापचयी क्रियाएँ होती है वह बाधित हो जाएंगी। परिवहन की बात करें तो ये भी जैव प्रक्रम का हिस्सा है, क्योंकि हम लोग जो भी चीज़ खाते हैं उनका ट्रांसपोर्टेशन होता है, शरीर के सभी अंगों तक जाता है और एनर्जी देने का काम करता है। अब अगर हम जनन की बात करें तो जनन जैव प्रक्रम का हिस्सा नहीं है। अगर कोई व्यक्ति जनन नहीं भी करता है फिर भी वह जीवित रह सकता है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जनन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, वायवीय श्वसन किसकी उपस्थिति में होता है? तो एकदम इजी क्वेश्चन है, वायवीय श्वसन ऑक्सी श्वसन या एरोबिक रेस्पिरेशन इंग्लिश में बोलते हैं। तो ये जो होता है ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम हैं? तो देखिए प्रकाश के परावर्तन के दो नियम हैं। ठीक है, याद रहेंगे। कौन कौन से नियम हैं आप हमें कमेंट करके बताइएगा, प्रकाश के परावर्तन के कौन कौन से नियम हैं। चलिए अगला देखते हैं, मनुष्य के मुख में कितने दांत होते हैं? ठीक है, तो दांत की अगर बात करें तो वयस्क मनुष्य जो होता है उसके मुख गुहा में कितने? बत्तीस दांत होते हैं। चलिए अठारहवां प्रश्न देखते हैं, पौधे की पत्तियों का रंग हरा क्यों होता है? तो देखिए पौधे में प्लास्टिड पाया जाता है, लवक पाया जाता है, और तीन तरीके के लवक पाए जाते हैं, वर्णी लवक, हरित लवक और अवर्णी लवक। तीनों का काम क्या है सुनिएगा गौर से, बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं इससे रिलेटेड, तो इसको याद रखना बेहद ज़रूरी होता है। लवक समझना बहुत ज़रूरी है आपके एग्जामिनेशन के लिए। तो वर्णी लवक की बात करें तो वर्णी लवक क्या करता है, वर्ण देने का काम करता है। वर्ण बोले तो रंग देने का काम करता है। जितने भी फल फूल जो होते हैं उसमें कलर देने का काम कौन करता है, वर्णी लवक करता है। ठीक है, अवर्णी लवक का काम क्या है कि अवर्णी लवक भविष्य के लिए भोजन को संग्रहित करने का काम करता है। ठीक है, एक ऋतु आती है बसंत ऋतु, जिसमें क्या होता है, बस सॉरी पतझड़ ऋतु, जिसमें क्या होता है, पौधे के सारी पत्तियाँ झड़ जाती हैं। अब मान लीजिए पत्तियाँ झड़ गई तो फिर प्रकाश संश्लेषण तो होगा नहीं, तो फिर भोजन कहाँ से मिलेगा? तो यही अवर्णी लवक क्या होता है, संचित करके रखता है भोज्य पदार्थों को। और अवर्णी लवक पाया कहाँ जाता है, तो जड़ों में पाया जाता है, जहाँ पर सूर्य का प्रकाश नहीं पहुँच पाए। ठीक है ना। अब हम तीसरे लवक की बात करें, हरित लवक। तो हरित लवक काफ़ी इंपॉर्टेंस रखता है क्योंकि इसी के उपस्थिति की वजह से क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है। अगर हरित लवक ना हो पौधे में तो फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगा। ओके, चलिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पत्तियों का रंग हरा क्यों होता है, तो हरित लवक के वजह से ही होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहाँ होती है, तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है पत्तियों में, ए इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, पौधे में जल का परिवहन किसके द्वारा होता है? तो देखिए पौधे में ट्रांसपोर्टेशन के लिए दो टिश्यूज जो होते हैं वह जिम्मेदार होते हैं, एक तो जाइलम और एक फ्लोएम। तो जल के परिवहन या कह लें कि जितने मिनरल्स होते हैं लिक्विड फॉर्म में, उनके ट्रांसपोर्टेशन के लिए इसमें जाइलम पाया जाता है। ओके, जाइलम के द्वारा ही क्या होता है, जितने भी जल या फिर घुलित खनिज लवण होते हैं उनका ट्रांसपोर्टेशन होता है। ठीक है, अगला प्रश्न कह रहा है पौधे में भोजन का परिवहन किसके द्वारा होता है, और जितने भी भोजन होते हैं उसका परिवहन किसके द्वारा, फ्लोएम के द्वारा होता है। तो याद रहेगा, जल या घुलित खनिज लवण का परिवहन जाइलम के द्वारा और भोजन का परिवहन जो होगा या फिर कह ले जो खाद्य पदार्थ बनता है उसका परिवहन किसके द्वारा, फ्लोएम के द्वारा होगा। एक चीज़ और याद रखिएगा, पौधे में जो खाद्य पदार्थ का परिवहन होता है तो किसके फॉर्मेट में होता है। देखिए फोटोसिंथेसिस के बाद बनता तो ग्लूकोज है, लेकिन परिवहन किस रूप में होता है, तो परिवहन होता है सुक्रोज के रूप में। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में लोहा का संकेत क्या है, तो लोहा लोहा का संकेत क्या है, एफ ई। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, हरित लवक में कौन सा धातु पाया जाता है, तो हरित लवक में आपका मैग्नीशियम पाया जाता है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जामिनेशन में रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट है, रक्त में कौन सा धातु पाया जाता है, तो रक्त में लोहा पाया जाता है, मैंने जस्ट बताया। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं, दांत कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए अगर दांत की बात करें तो दांत चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा, सुनिएगा गौर से, कर्तनक, भेदक, चवर्णक और अग्रचवर्णक। ठीक है, ये चार प्रकार के दांत होते हैं। आगे के जो हमारे चार दांत होते हैं ना, आगे का ये जो चार दांत होता है उसको हम लोग बोलते हैं कर्तनक। ठीक है, चार दांत के बाद जो पांचवा दांत होता है वो नुकीला होता है, उसे हम लोग भेदक बोलते हैं। उसके बाद चवर्णक और अग्रचवर्णक आता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, पेड़ों की पत्तियों में पाया जाने वाला हरा पदार्थ क्या है। अब देखिए ये क्वेश्चन पहले भी मैंने अभी कराया है, लेकिन ये थोड़ा सा चेंज करके क्वेश्चन पूछा गया है कि पत्तियों में जो हरा पदार्थ पाया जाता है वो क्या होता है। तो पत्तियों का कलर हरा होता है क्लोरोफिल के कारण, तो हरा पदार्थ क्या हो जाएगा, क्लोरोफिल हो जाएगा। सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न कह रहा है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कब होती है। तो देखिए मैंने जस्ट बताया था कि प्रकाश संश्लेषण के लिए चार कच्चे सामग्री का होना जरूरी है, जिसमें एक था क्या, सूर्य का प्रकाश, और सूर्य का प्रकाश कब मिलता है, दिन में ही मिलता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जीव विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं। तो ये इजी क्वेश्चन है, मैक्सिमम स्टूडेंट्स को पता होगा। तो इसका आंसर आप हमें कमेंट में बताइएगा कि जीव विज्ञान का जनक कौन है। ठीक है, देखते हैं कौन से लोग इनका जवाब दे पाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला है, वनस्पति विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं। तो वनस्पति विज्ञान का जनक कहा जाता है थियोफ्रेस्टस को। ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पौधे में गैसों के आदान प्रदान के लिए रहता है। तो मैंने बताया था पौधे में गैसों के आदान प्रदान करने के लिए क्या पाया जाता है, रंध्र पाया जाता है। ठीक है, अब चलिए कुछ स्पेशल बातें कर लें। सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे इसका आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। इस पर मैंने अभी तो दसवां का स्टार्ट किया है, जब ये ख़त्म हो जाएगा साइंस तो हम फिर नाइन्थ का स्टार्ट करेंगे। ठीक है, टोटल साइंस कवर करवाएंगे। उसके बाद हम लोग कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की भी कोशिश करेंगे। यदि इस पर ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर आते हैं, डिमांड आता है तो हम स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, आप इसका पीडीएफ लेने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, नाम सेम है T10study। उस पर आपको देखिए उसमें टोटल डिटेल में आपका आंसर शीट वगैरह सारा दिया गया है, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।